भाई साहब, आज Ajay Devgan की Shaitaan को रिलीज हुए चौदह दिन कंप्लीट हो चुके हैं। वो फिल्म का चौदह दिन कंप्लीट होने के बाद फिल्म बॉक्स पे ना रुकने वाली कमाई कर रही है। दोस्तों, किसी के अंदर इतना दम नहीं है कि Shaitaan की कमाई को रोक के दिखाए। Shaitaan बॉक्स पे अनस्टॉपेबल हो चुकी है। ये फिल्म बॉक्स पे दो हज़ार चौबीस की पहली ब्लॉकबस्टर मूवी बनने को जा रही है। दोस्तों, फिल्म ने कमाई से बॉक्स पे तूफान मचा दिया है। लगातार ये फिल्म पब्लिक का बेहद तरीके से दिल जीतती हुई हमको नजर आ रही है। सिनेमा हॉल में दोस्तों अच्छी खासी हमको भीड़ देखने को मिल रही है और फिल्म में बॉक्सेस पे इतिहास रच दिया है। दोस्तों, आज Shaitaan को इंडियन बॉक्स पे रिलीज हुए हिस्टोरिकल अनबिलीवेबल चौदह दिन कंप्लीट हो चुके हैं। बात की जाएगी Shaitaan ने पहले चौदह दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में कितनी कमाई की, वर्ल्ड वाइड में कितना कलेक्शन किया, ओवरसीज मार्केट से कितना कलेक्शन किया, फिल्म लाइफ टाइम कितना धंधा करेगी, बॉक्स पे सुपरहिट होगी, ब्लॉकबस्टर होगी या फिर ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी साबित होगी, किस किस मूवी के रिकॉर्ड्स को Shaitaan ने तोड़ दिया और कौन कौन से रिकॉर्ड टूटने बाकी हैं, तो सब कुछ जानेंगे इस वीडियो में। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग सुपरस्टार Ajay Devgan के डाई हैंड फैंस हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक कर दिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को शुरू से लाइक के अंत तक देखिएगा। दोस्तों, आठ मार्च को Shaitaan रिलीज हुई तीन हज़ार स्क्रीन के ऊपर और आज भी Shaitaan जो पूरे सताईस सौ स्क्रीन के ऊपर इंडियन सिनेमा में चल रही है। दस अप्रैल को आएगी Ajay Devgan की मैदान, जिसकी तैयारियां फुल आउटस्टैंडिंग है। वहीं पर औरों में कहा दम था वो आएगी जून जुलाई को। सिंघम अगेन आएगी पंद्रह अगस्त दो हज़ार चौबीस को। सिंघम अगेन के साथ पुष्पा टू का क्लैश होने वाला रिपोर्ट हमको ये मिल रही है कि पुष्पा टू भी पोस्टपोन हो सकती है सिंघम अगेन के डर की वजह से। रिदा टू रिदा टू आएगी पंद्रह नवंबर को। बेसिकली मैं आपको बताना चाहूँगा ईद के ऊपर दो हज़ार चौबीस की सबसे मच अवेटेड फिल्म बड़े मियाँ छोटे मियाँ के साथ क्लैश करेगी Ajay Devgan की मैदान। और दोस्तों, इन दोनों फिल्मों को लेकर आज तक आजकल पूरे भारत में एक ही न्यूज़ सोशल मीडिया पे सबसे ज़्यादा बिक रही है कि दोनों फिल्म जो पंद्रह दो हज़ार चौबीस को दस अप्रैल को इंडियन बॉक्स पर रिलीज़ होंगी, इन दोनों में से कौन सी फिल्म बॉक्स पे बाजी मारेगी, Ajay Devgan की मैदान बॉक्स पे चलेगी या फिर टाइगर श्रॉफ की अक्षय कुमार की बड़े मियाँ छोटे मियाँ चलेगी। आप लोग भी अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर डालेगा, ईद के ऊपर आप कौन सी फिल्म पहले देखना चाहोगे। वेल दोस्तों, मैदान का भी हाइप अच्छा खासा है एंड बड़े मियाँ छोटे मियाँ का भी हाइप अच्छा खासा है। फिल्म सिनेमा हॉल में वही चलेगी जो पब्लिक को पसंद आएगी, जो जिसका कंटेंट बढ़िया निकलेगा। वेल दोस्तों, अगर बात करें Shaitaan को इंडियन बॉक्स पर रिलीज हुए आज हिस्टोरिकल अनबिलीवेबल चौदह दिन कंप्लीट हो चुके हैं। सुपरस्टार Ajay Devgan की Shaitaan फिल्म का बजट है साठ करोड़ का बजट है। Shaitaan ने पहले दिन दोस्तों हिंदी बेल्ट में पंद्रह करोड़ इक्कीस लाख रुपए की ओपनिंग ली थी और दो हज़ार चौबीस की नंबर सेकंड हाईएस्ट ओपनिंग का रिकॉर्ड अपने नाम किया था। पहले दिन वर्ल्ड वाइड में तेईस करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई हुई थी। दूसरे दिन हिंदी बेल्ट में सैटरडे को उन्नीस करोड़ बीस लाख रुपए की कमाई हुई। वर्ल्ड वाइड में छब्बीस करोड़ साठ लाख रुपए की कमाई आई। तीसरे दिन दोस्तों Shaitaan ने बीस करोड़ पचहत्तर लाख रुपए की कमाई करके तीसरे दिन वर्ल्ड वाइड में इकतीस करोड़ की कमाई की थी। दोस्तों, Shaitaan ने पहले तीन दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में पचपन करोड़ की जो कमाई की है, एक हॉरर एंड रीमेक फिल्म होने के बाद दोस्तों आज तक बॉलीवुड के बड़े बड़े सुपरस्टारों की एक्शन फिल्म इतनी कमाई नहीं कर पाती हैं जो Shaitaan कर रही है।
शैतान ने दोस्तों भाई साहब चौथे दिन सात करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में तेरह करोड़ का धंधा किया। चार दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में तिरसठ करोड़ चालीस लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में इक्यानवे करोड़ की कमाई। छठवें दिन दोस्तों शैतान इंडियन बॉक्स पे छः करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की। सातवें दिन पाँच करोड़ नब्बे लाख रुपए का धंधा किया। वहीं पे नौवें दिन दूसरे सैटरडे को नौ करोड़ बीस लाख रुपए का धंधा करके वर्ल्ड वाइड में बारह करोड़ साठ लाख रुपए के आंकड़ों को टच किया। शैतान ने दोस्तों डे टेन को मंडे को दस करोड़ दस लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में तेरह करोड़ अस्सी लाख रुपए की कमाई करके इतिहास रच दिया। डे इलेवन को दोस्तों शैतान इंडियन बॉक्स में तीन करोड़ तीस लाख रुपए की कमाई की, वर्ल्ड वाइड में छः करोड़ तीन लाख रुपए की कमाई की। डे बारह को दोस्तों शैतान इंडियन बॉक्स पर पूरे तीन करोड़ पच्चीस लाख रुपए की कमाई करते हुए वर्ल्ड वाइड में पूरे छः करोड़ का धंधा किया, जो कि काबिल तारीफ कलेक्शन है। दोस्तों डे तेरह को शैतान इंडियन बॉक्स पर तीन करोड़ की कमाई करने में सफल हो पाई। इंडिया ग्रोस कलेक्शन में चार करोड़ पचास लाख रुपए की कमाई करते हुए शैतान ने दोस्तों डे तेरह को ओवरसीज मार्केट से पूरे सत्तर लाख रुपए की कमाई करके वर्ल्ड वाइड में दोस्तों ऐतिहासिक कमाई करते हुए पूरे दो सौ पाँच करोड़ दस लाख रुपए की कमाई करके इतिहास रच दिया। वेल दोस्तों अगर बात करें शैतान डे चौदह को इंडियन बॉक्स पे थोड़ा सा ड्रॉप डाउन लेते हुए हिंदी बेल्ट में दो करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई करने में सफल हो पाई है। चार करोड़ तीस लाख रुपए का इंडिया ग्रोस कलेक्शन रहा। ओवरसीज मार्केट में साठ करोड़ की कमाई रही और वर्ल्ड वाइड में शैतान ने चौदह दिनों के अंदर चौदहवें दिन दोस्तों चार करोड़ नब्बे लाख रुपए की कमाई करके इतिहास रच दिया। दोस्तों आप लोग कंटिन्यूसली देख सकते हो डे इलेवन, डे ट्वेल्व, डे तेरह, डे चौदह के अंदर हमको कोई बड़ा ड्रॉप डाउन देखने को नहीं मिला है। बेसिकली दोस्तों पाँच से दस परसेंट एवरी डे हमको ड्रॉप डाउन देखने को मिला है। और फिल्म जो है दोस्तों डे पंद्रह को इंडियन बॉक्स पे सच फ्राइडे आएगा, डे सत्रह और अठारह को, डे सोलह और सत्रह को इंडियन बॉक्स पे फिर आने वाला तीसरा सैटरडे संडे आने वाला है। और फिल्म जो है तीसरे सैटरडे संडे को ऐतिहासिक कमाई करेगी। वेल दोस्तों शैतान फिल्म का ग्यारहवें दिन से लेकर बारह तेरह चौदह दिन तक ये जो कलेक्शन है ये ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर मूवी वाला कलेक्शन है। फिल्म अपनी निशानियां दे रही कि ये फिल्म जो है डे इलेवन से लेकर डे इन चार दिनों के अंदर एक बड़ा ड्रॉप डाउन लेने में सफल नहीं हो पाई है, तो ये फिल्म आगे जाके और भी सिनेमा हॉल में अच्छी कमाई करने की पावर रखती है। फिल्म दोस्तों चौदह दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में 120 करोड़ का आंकड़ा टच कर चुकी है। चौदह दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट के अलावा इंडिया फिल्म ने इंडिया ग्रोस कलेक्शन में एक सौ छियालीस करोड़ साठ लाख रुपए का धंधा कर लिया है। और फिल्म दोस्तों चौदह दिनों के अंदर ओवरसीज मार्केट से उनतीस करोड़ उनतीस करोड़ सत्तर लाख रुपए की कमाई करके इतिहास रच चुकी है। चौदह दिनों के अंदर दोस्तों शैतान ने वर्ल्ड वाइड में एक सौ पचहत्तर करोड़ एक लाख रुपए की कमाई करके बॉक्स पे केवल ग्यारह दिनों के अंदर इस फिल्म ने सुपरहिट बनने का टैग लगवा लिया था। और अब जो ये फिल्म है ये ब्लॉकबस्टर की साइड में बढ़ रही है। ट्वेंटी परसेंट जो ब्लॉकबस्टर मूवी का वो सफ़र कंप्लीट हो चुका है, अस्सी परसेंट अभी बाकी है। वेल दोस्तों फिल्म की कमाई ये बोल रही है, जिस तरह इस फिल्म का ग्यारहवें दिन से लेकर चौदहवें दिन तक कलेक्शन स्टेबल कलेक्शन है। फिल्म हमको ये निशानियाँ दे रही है कि ये फिल्म सिनेमा हॉल में आराम से अच्छे प्रोडक्शन के साथ तीस से चालीस दिन चलेगी। अगर ये फिल्म चालीस दिन चल जाती है, तीस दिन चल जाती है, ये फिल्म आराम से हिंदी बेल्ट में दो सौ करोड़ का क्लब इन्वर्ट कर देगी। ये फिल्म Ajay Devgan की कैरियर की चौथी फिल्म होगी। दृश्यम टू, गोलमाल अगेन, तानाजी के अलावा शैतान चौथी फिल्म ऐसी होगी जिसने हिंदी बेल्ट में दो सौ करोड़ से ऊपर कमाई की होगी। box office की प्रोडक्शन के मुताबिक ये film life time Indian box पे हिंदी बेल्ट में एक सौ अस्सी करोड़ से लेकर दो सौ करोड़ का आंकड़ा टच करेगी। ओवरसीज मार्केट में चालीस से पचास करोड़ की कमाई करके ये फिल्म दोस्तों आराम से वर्ल्ड वाइड में दो सौ पचास करोड़ से लेकर तीन सौ करोड़ की कमाई करके box office पे ऑल टाइम ब्लॉकबस्टर में बनने का टैग ये फिल्म आराम से लगवा सकती है। वेल दोस्तों, मैं आपको बताना चाहूँगा आप लोग शैतान को हल्के में मत लीजिएगा। दोस्तों शैतान ने जब से हिंदी बेल्ट में पहले सात दिनों के अंदर दोस्तों गोलमाल अगेन इंडियन बॉक्स पे एक सौ छत्तीस करोड़ की कमाई की थी, तानाजी ने एक सौ अठारह करोड़ की, सिंघम रिटर्न ने एक सौ बारह करोड़ की, दृश्यम टू ने एक सौ चार करोड़, टोटल धमाल ने चौरानवे करोड़, सन ऑफ सरदार ने दो सौ तिरासी करोड़, जबकि शैतान ने इक्यासी करोड़ की कमाई की थी पहले सात दिनों के अंदर हिंदी बेल्ट में। दोस्तों शैतान सौ करोड़ का नंबर क्रॉस कर चुकी है। अब Ajay Devgan के पास चौदह ऐसी फिल्में हैं जिन्होंने इंडियन बॉक्स पे ही हिंदी बेल्ट में ही सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है। जी हाँ गाइस, Ajay Devgan के पास चौदह ऐसी फिल्म है जिन्हें हिंदी बेल्ट में सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है, जबकि शाहरुख खान के पास कम फिल्म हैं, सात फिल्में, अक्षय कुमार के पास सोलह हैं, सलमान भाईजान के पास सत्रह हैं। वेल दोस्तों Ajay Devgan के पास अब तक तीन ऐसी फिल्म जिन्होंने हिंदी बेल्ट में दो सौ करोड़ से ऊपर कमाई की है, जबकि सलमान खान के पास भी चार हैं, अक्षय कुमार के पास भी काफ़ी ज़्यादा। लेकिन अगर बात की जाए सलमान भाईजान की चौथी फिल्म शैतान होगी जो बॉक्स पे अच्छी कमाई करेगी। आगे मैदान आ रही है, सिंघम अगेन आ रही है, राधा टू आ रही है और मैं कहा दम था। कुल मिला के दो हज़ार चौबीस के अंदर शैतान के बाद Ajay Devgan back to back super hit और ब्लॉकबस्टर मूवी अगर देते गए दो हज़ार चौबीस पूरा Ajay Devgan के नाम रहेगा। वेल दोस्तों आप लोग कमेंट सेक्शन में देना आपको शैतान कैसी लगी इस वीडियो में। मैंने आपको जो भी इन्फॉर्मेशन दी है, आपसे एक ही रिक्वेस्ट, हंड्रेड परसेंट व्हाट्सएप से अप्रूव शुदा मैंने आपको लिस्ट दिखाई है और आप मुझ पर ट्रस्ट कर सकते हो। ये hundred percent real box collection report है। लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। मैं आपको मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में जो कि होगी आपके लिए कुछ खास।